स्वागत है आपका अपने चैनल Eklavya Study Point पे और मेरा नाम है सचिन और आज की इस video में हम पढ़ने वाले हैं Class 12th की Home Science और फिफ्थ चैप्टर है जिसका नाम है खाद्य प्रसंस्करण और प्रौद्योगिकी यानी कि फूड प्रोसेसिंग एंड टेक्नोलॉजी। तो ये इसका पार्ट फर्स्ट है क्योंकि चैप्टर काफ़ी लॉन्ग है आपके, तो हम पार्ट बाय पार्ट हम चैप्टर्स को कवर करेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताना चाहूँगा आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूजर नेम आपके सामने है। आपकी कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे आके वहाँ पे पूछ सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम सिलेबस की बात करें कि हमें क्या-क्या पढ़ना है अपने इस चैप्टर के अंदर, तो हमें फूड प्रोसेसिंग एंड टेक्नोलॉजी, ठीक है, इसका इंट्रोडक्शन देखना है, इसकी सिग्निफिकेंस यानी कि महत्व इसका देखना है और इसके अंदर कुछ बेसिक्स कॉन्सेप्ट्स होंगे यानी कि food science, food processing and food technology, food manufacturing और उसके बाद development of food processing and technology and then importance of food processing and preservation and classification of food on the basis of extent and type of processing और preparing for a career and last में हम देखेंगे स्कोप। तो ये हमारा आज का जो है मतलब पूरा एक ये कॉन्सेप्ट है जिसमें से हम इंट्रोडक्शन और सिग्निफिकेंस Part 1 में करने वाले हैं और आने वाले पार्ट्स में हम सभी टॉपिक्स को कवर कर लेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इंट्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो आइए देखते हैं। खाद्य पदार्थों को विभिन्न कारणों से संसाधित यानी कि प्रोसेस किया जाता रहा है, जैसे कि फसल कटने पर अन्न को सुखा लिया जाता था ताकि उसका सुरक्षा काल बढ़ाया जा सके, ठीक है। तो खाद्य पदार्थ जो होते हैं, जो चीज़ हम खाते हैं, ठीक है, उनको मतलब अलग-अलग कारणों से जो है संसाधित किया जाता है, प्रोसेस किया जाता है। एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है कि फसल जब कटती है तो उसमें जो अन्न होता है उसको सुखा लिया जाता है ताकि उसका सुरक्षा काल बढ़ाया जा सके, वो जल्दी खराब ना हो। और पहले के समय में खाद्य पदार्थों का संसाधन मुख्य रूप से उनकी सुपाच्यता, स्वाद सुधारने और खाद्य पदार्थ की निरंतर आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए किया जाता था। यानी कि अगर हम पुराने समय की बात करें तो ये जो खाद्य पदार्थों का संसाधन होता था, जो प्रोसेसिंग होती थी, वो मेनली इसलिए होती थी कि उनकी सुपाच्यता और उनका स्वाद जो है, टेस्ट जो है, उसमें कुछ मतलब सुधार लाया जा सके और खाद्य पदार्थ की निरंतर आपूर्ति यानी कि सप्लाई मतलब रुके ना, ठीक है, वो सुनिश्चित रहे। और क्या है इसमें, अब हम ये देखेंगे कि खाद्य प्रसंस्करण का महत्व क्या होता है, यानी कि जो फूड प्रोसेसिंग होती है वो क्यों जरूरी होती है, उसका महत्व क्या होता है। तो यहाँ पे लिखा है कि इसका तात्पर्य है कि ऐसी विधियों और तकनीकों का समूह यानी कि जो कच्ची सामग्रियों को तैयार या आधे तैयार खाद्य उत्पादों में बदल देता है। फूड प्रोसेसिंग क्या होता है कि मतलब ऐसी टेक्नोलॉजी होती है ये जो कि कच्ची सामग्री, जो हमारे कच्चे पदार्थ होते हैं, उसको वो तैयार करके या फिर आधे तैयार करके उसको खाद्य पद-, उत्पादों में वो बदल देता है, ठीक है। ऐसी प्रोसेसिंग होती है जिसमें क्या होता है कि जो खाने की चीजें होती हैं, जो कच्ची सामग्रियां होती हैं, उनको तैयार सामग्री के रूप में वो बदल देता है। लोगों को जीवन शैली में मतलब जो है परिवर्तन और आवागमन में वृद्धि यानी कि इंक्रीजिंग मोबिलिटी और वैश्वीकरण के कारण भी विभिन्न प्रकार के संसाधित खाद्य उत्पादों की मांग निरंतर बढ़ती जा रही है। यानी कि जो पदार्थ जल्दी खराब ना हो, ठीक है, जिनको प्रोसेस किया गया हो आपको मैं एग्जाम्पल बताता हूँ जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक तो आप ये देख लीजिए कि जनवरी 2010 को भारत सरकार ने भारत में खाद्य संसाधन उद्योग को बढ़ावा देने के उद्देश्य से वर्ष 2012 से, ठीक है, और मतलब 2012 तक 30 वृहद खाद्य संसाधन पार्क यानी कि बड़े-बड़े फूड प्रोसेसिंग पार्क्स की स्थापना की घोषणा करी है भारत सरकार ने, ठीक है, जनवरी 2010 में, कि मतलब बड़े-बड़े जो है 30 वो जो है खाद्य संसाधन पार्कों की स्थापना की जाएगी। अब अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊं कि खाद्य पदार्थों या मसालों में जिन पोषक पदार्थों की कमी होती है उन्हें मिलाकर खाद्य पदार्थों का प्रबलीकरण किया जाता है, यानी कि फूड फोर्टिफिकेशन किया जाता है। फूड फोर्टिफिकेशन जो है मतलब इसलिए किया जाता है ताकि आहार की न्यूनतम आवश्यकताएं पूरी की जा सकें। यह विधि आमतौर पर महंगे खाद्य पदार्थों में पाए जाने वाले पोषक तत्वों के लिए अपनाई जाती है। फूड फोर्टिफिकेशन का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल आपको मैं बताता हूँ। डबल रोटी के निर्माण के दौरान आटे में प्रोटीन लाइसिन मिलाया जाता है। आपने डबल रोटी का नाम सुना होगा जो खाते हैं लोग, उसको जब बनाया जाता है तो उसके दौरान जो आटा होता है उसमें प्रोटीन एक मिलाया जाता है, प्रोटीन लाइसिन, ठीक है। और एग्जाम्पल बताऊं, जैसे कि वनस्पतिक तेल होते हैं या घी होते हैं, ठीक है, देसी घी या कोई घी होता है, तो उसमें विटामिन ए और विटामिन डी मिलाया जाता है, ठीक है, ये भी फूड फोर्टिफिकेशन का उदाहरण है। नमक बनाते टाइम आयोडीन मिलाया जाता है, ठीक है, नमक में आयोडीन मिलाया जाता है। तो ऐसे कुछ पोषक तत्व जिनकी कमी होती है उस पदार्थ में, तो वो मिला के उसको फिर पूरा किया जाता है। आगे देखें शेल्फ लाइफ क्या होती है, ठीक है, शेल्फ लाइफ ऑफ फूड। तो शेल्फ लाइफ खाद्य पदार्थ के उत्पादन व स्थानांतरण यानी कि ट्रांसफर से लेकर सुरक्षित व स्वादिष्ट खाने योग्य बने रहने की अवधि को उसकी शेल्फ लाइफ कहते हैं। यानी कि जब हमने किसी फूड को बनाया, उसे तैयार किया, उसे ट्रांसफर करके एक जगह से दूसरे जगह लेके गए, उसके बीच वो सुरक्षित रहे, उसका खाना जो है वो स्वादिष्ट बना रहे, ठीक है, जो भी खाना है, और उसकी अवधि यानी कि जो उसकी जो आप कहते हैं ना एक्सपायरी डेट, वो एकदम योग्य बनी रहे। तो इस तरीके से हम उसकी लाइफ को बढ़ाते हैं या उसकी जो लाइफ होती है वो फिर कहलाती है शेल्फ लाइफ ऑफ फूड, ठीक है। तो ये हमारा आज का टॉपिक था और पार्ट सेकंड में हम जल्दी ही और भी टॉपिक्स को कवर करेंगे। आज की ये वीडियो छोटी इसलिए थी ताकि आपको इंट्रोडक्शन और सिग्निफिकेंस इसका समझ में आए कि फूड प्रोसेसिंग है क्या, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम बचे हुए कॉन्सेप्ट्स को जल्दी से जल्दी कवर करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल भी ना भूलें, बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाले वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें और वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। जय हिंद, जय भारत।